होठों से छू लो तो मेरा गीत अमर।
यूं तो अनीता ने अपने फिल्मी करियर में एक से बढ़कर एक फिल्मों में काम किया है, लेकिन वह नब्बे के दशक का फेमस गाना आते आते तेरी याद आ गई काफी मशहूर है। इस गाने में अनीता ने संजय दत्त के साथ रोमांस कर सभी का दिल जीत लिया था।
आते आते तेरी याद आ गई।
नब्बे के दशक की अब इस खूबसूरत एक्ट्रेस का लुक एकदम बदल गया है। वह साठ की उम्र में काफी हसीन दिखती है। चलिए एक नजर डालते हैं। दुबली पतली और छरहरी काया की धनी Anita Raj 1980 से लेकर 1990 के दशक तक Bollywood के लोगों की दिल की धड़कन थी। उन्होंने लगभग सभी बड़े अभिनेताओं के साथ काम किया। हालांकि उनका भी स्टारडम काफी दिनों तक टिक नहीं पाया। आपको बता दें कि अनीता भी उन्हीं एक्ट्रेस में शामिल है जो अपनी फिल्मों की अपेक्षा अपनी खूबसूरती और लव अफेयर को लेकर उन दिनों खबरों में रही है और शादी होते ही फिल्मी दुनिया से दूर हो गई। Anita Raj का जन्म 13 अगस्त उन्नीस सौ बासठ को मुंबई में हुआ था। अनीता फिल्मी बैकग्राउंड से संबंध रखती है। अनीता फेमस एक्टर जगदीश राज की बेटी है। जगदीश राज वही हैं जिन्होंने 60 से 80 दशक के फिल्मों में सबसे ज्यादा इंस्पेक्टर की भूमिका निभाई थी। उन्होंने अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र, संजीव कुमार, राजेश खन्ना और कई अन्य सुपरस्टार्स संग स्क्रीन शेयर किया है। जगदीश राज का नाम Guinness books of world record में शामिल है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो अनीता ने अपने पिता से ही प्रेरित होकर फिल्मों में कदम रखा था। इसके बाद डायरेक्टर ऋषिकेश मुखर्जी ने अपनी फिल्म अच्छा बुरा में उन्हें ऑफर दिया। अनीता ने इसी फिल्म से अपना Bollywood में डेब्यू किया था। हालांकि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अनीता की डेब्यू फिल्म प्रेम गीत था। यह फिल्म साल उन्नीस सौ बयासी में रिलीज हुई थी। इसके रिलीज होते ही अनीता रातों रात स्टार बन गई थी। अब साठ साल की हो चुकी अनीता ने लैला जान की बाजी, मेरा हक, प्यार किया है प्यार करेंगे, क्लर्क, नफरत की आंख, विद्रोही, अधर्म सहित कई फिल्मों में काम किया था। इसके साथ ही उन्होंने कई बड़े स्टार स्क्रीन शेयर किया और अपना नाम कमाया। आज से करीब अड़तीस साल पहले डायरेक्टर अजय कश्यप की फिल्म जान की बाजी में उन्हें संजय दत्त के साथ काफी पसंद किया गया था। इस एक्शन फिल्म जिसमें अनीता की एक्टिंग लोगों को काफी पसंद आई।
से कहीं ज्यादा इसका एक गाना आते आते तेरी याद आ गई उन दिनों काफी फेमस हुआ था। इस गाने में संजय और अनीता की केमिस्ट्री ने लोगों का दिल जीत लिया था। लव कपल को ये गाना आज भी काफी पसंद है। अनीता ने कई सारी फिल्में और गाने करने के बाद इंडस्ट्री से दूरी बना ली थी।
मैं तुम्हारा माल बाहर निकलवा दूंगी। वैसे मिस्टर राणा, फंस तो तुम चुके हो, क्यों ना मुझ पे भरोसा करके।
यूं तो मीडिया में फिल्मों से दूरी बनाने के पीछे उनके कई कारण बताए जाते हैं जो उनके पर्सनल लाइफ से संबंधित है। Anita Raj ने डायरेक्टर सुनील हिंगोरानी संग शादी रचाई है। हालांकि शादी से पहले अनीता का नाम Bollywood के दिग्गज एक्टर धर्मेंद्र के साथ जोड़ा गया था। मालूम हो कि Anita Raj ने अपने करियर में सबसे ज्यादा धर्मेंद्र के साथ फिल्मों में काम किया था। इन फिल्मों में नौकर बीवी का, जलजला, करिश्मा कुदरत का आदि फिल्में शामिल हैं। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार एक समय था जब धर्मेंद्र को Anita Raj से प्यार हो गया था, लेकिन इससे पहले कि दोनों की प्रेम कहानी आगे बढ़ती, धर्मेंद्र के घरवाले उन पर दबाव बनाने लगे और धर्मेंद्र ने अनीता से दूरी बना ली। धर्मेंद्र से ब्रेकअप होते ही अनीता ने करिश्मा कुदरत का के डायरेक्टर सुनील हिंगोरानी से शादी रचा ली थी। कहा जाता है धर्मेंद्र से रिश्ते में पड़ने के बाद अनीता का फिल्मी करियर काफी प्रभावित हुए।
अब आजा सपनों के राजा, कहीं से तू आजा।
शादी के बाद फिल्में में काम करना छोड़ दी थी। हालांकि लंबे वक्त के बाद अनीता ने साल 2012 में कमबैक किया और फिल्म चार दिनों की चांदनी में नजर आई, लेकिन सफलता न मिलने के कारण वे टीवी शोज में काम करने लगी। आपको जानकर यकीन नहीं होगा कि अनीता आज भी एक्टिंग की दुनिया में काफी एक्टिव रहती है। हालांकि अब वो पर्दा थोड़ा छोटा गया है। फिल्मों से राज करने वाली अनीता अब टीवी की दुनिया की फेमस एक्ट्रेसेस बन गई है। अनीता टीवी के दुनिया में शो छोटी सरदारनी के लिए फेमस है। इस शो में अनीता ने कुलवंत का रोल प्ले किया है। इसके अलावा अनीता ने 24, तुम्हारी पाखी, एक था राजा एक थी रानी में काम किया। टीवी शोज में निभाए उनके किरदारों को दर्शकों ने काफी पसंद किया। इसके साथ अनीता सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव हैं। आए दिन वह अपनी फोटो और वीडियो फैंस के साथ शेयर कर खूब वाहवाही बटोरती है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।